जापान में वाइरल हुई इस वीडियो फुटेज में एक रहस्यमई विमान आसमान में उड़ता दिखाई दिया कोछ वाइटर जेट इस गोला कार विमान का पीछा कर रहे थे हालाकि ओफीशिली जापान सरकार ने इस तरह के किसी भी विमान को देखे जाने की कोई बात नहीं कही ऐसे में इस फुटेज को कुछ लोग एडिटेड भी मान रहे हैं पर हैरानी की बात है कि चंद दिनों पहले हूब हूँ इसी तरह की एक चीज लॉस वेगस के ऊपर भी मंडराती दिखाई दी अईने की आपगे बातिसा दिखाई यडिए नच्ट टुटेजगे इस अदिए आधाई मे इसाने की अजिएरवंगे होग चाने की अजिए झालाती है वीडियो रिकॉर्ड करने वाले शक्स के अनुसार ये कोई एलियन क्राफ्ट है क्योंकि गेंद की आकार का ये विमान एरो डाइनेमिक्स के सभी नियमों को मात देते हुए उड़ रहा था तो क्या एलियन्स अब खुले आम इनसानी विमानों को चुनोती दे रहे हैं जैसा कि आपने देखा यूफो के सभी वाइरल वीडियोज में एक गोलाकार उडनतस्तरी दिखाई पड़ती है पर अगर एलियन्स सच मुच इतने जादा एडवांस हैं तो वो हमारी नजरों से ओजल रहकर अपना सफर तै क्यों नहीं करते इनसानी नजरों से ओजल रहकर उड़ते एक ऐसे ही एलियन विमान को इस अगले वीडियो में रिकॉर्ड करने का दावा किया गया है लाव इक ढई हम प्रियोंगा है लीता ओजला ए亲र लृता है विल्धूत मतशती कैवसर वीडियों अगर्वा है ब dejar है के लिल्य कहैं है लूता है प्रचार्ट एंडित रवड़िंग और में प्रचार्ट पार्टिर सेुज़ दिए एन से ऱैजन प्रचार। अबार्ट कर दो दो आए। इस शक्स ने एक बादल को अजीब हलचल करते देखा बिना तेज हवाओं के भी ये बादल काफी तेजी से मूव कर रहा था ऐसाधारन प्राकरतिक घटना का ये वीडियो जब सोशल मीडिया पर आया तो देखने वाले हैरत में पड़ गए किसी ने इसको पानी से निकल कर हवा में उड़ता फोम बताया किसी ने इंडस्ट्रियल पोलूशन और किसी के हिसाब से ये चला वरण था ताकि इनसानी नजरों में बस बादल ही दिखाई दे खैर इसको लेकर आप क्या सोचते हैं हमें कॉमेंट्स में जरूर बताए मेक्सिको का रहने वाला इसमाईल सोतो नामक एक व्यक्ती रात के समय अपने घर लोट रहा था कि तभी उसे रास्ते में मौजूद बिजली के खंबे पर एक अजीब रोशनी दिखाई दी उत्सुकता से भरा इसमाईल इस रोशनी को देखने उसके थोड़ा करीब चला गया और फिर उसे एहसास हुआ कि ये रोशनी एक आकार ले रही है पहली नजर में इसको देखते ही फिनिक्स नामक उस पक्षी की याद आती है जिसका वर्णन, युनानी, रोमन और मिस्र सहित दुनिया भर की कई अन्य दंत का थाओ में पाया जाता है भारत्य लोक गा थाओ में इसको अमर पक्षी या माया पक्षी कहा जाता है जिसका पूरा शरीर आग से बना होने के कारण वो अंधेरे में भी चमकता रहता है तो क्या यहां सचमुच उसी दुरलभ पक्षी को कैमरे में कैद किया गया है वैसे तर्क देने वालों ने तो ये भी कहा कि शायद खंबे पर लगी लाइट के ओप्टिकल इल्यूजन की वज़े से पक्षी का शरीर चमक रहा होगा मगर गौर करने पर साफ जाहिर होता है कि खंबे से दूर जाने के बाद भी उसकी चमक बरकरार थी ये है यूफरेट्स नदी जो की साल 2020 में कुछ ऐसी दिखती थी और अब कुछ ऐसी दिखती है अचानक पश्चिम एशिया की ये सबसे लंबी नदी तकरीबन सूख चुकी है जिसे लेकर बाइबल और कुरान में लिखा है कि जब ये पूरी तरह से सूख जाएगी तो ये संसार अंधकार की तरफ चला जाएगा इसी नदी के सूखे हिस्सों से कुछ लोगों ने अजीब आवाजे आती सुनी है इन आवाजों को हम पहले भी हमारे इस चैनल पर दिखा चुके हैं मगर अब हम आपको दिखाएंगे कि किसी जानवर पर इन आवाजों का क्या आसर पड़ता है हुआ है आपजिन! पाल्तु कुत्ते के कानों में जैसे ही ये आवाज बड़ी तो उसके हाव भाव बदल गए उसके चहरे पर डर दिखाई देने लगा साफ तोर पर ये आवाज इस मासूम कुत्ते को पसंद नहीं आ रही थी अब सवाल उठता है कि आखिर ये आवाज किस की है जिसको सुनकर एक पाल्तु जानवर भी सहम गया चंद महिनों पहले वाइरल हुई इस अगली वीडियो क्लिप की वज़े से लोग सवाल कर रहे हैं कि क्या समय यात्रा वाकई संभव है शाम के वक्त लेसली एकसो नामक एक शक्स आराम से बैठ कर न्यूज देख रहा था उसी समय लाइव टीवी पर एक अजीब घटना हुई इसे सलो करके देखने पर मालूम होता है कि एक आदमी नाचाने कहां से इंटर्व्यू देती महिला के पीछे प्रकट हो गया न्यूज देखते अधिकतर दर्शकों को लगा कि हो सकता है यहां फुटेज में कोई कट होगा मगर बेग्राउंड में मौझूद लोगों पर ध्यान देने से साफ साफ पता चलता है कि यहां कोई कट नहीं था कुछ लोग मानते हैं कि शायद यहां ग्रीन स्क्रीन लगी होगी लेकिन न्यूज रिपोर्टर और इंटर्व्यू देती महिला सचमुच उस समय वहीं खड़ी थी और उनके पीछे कोई ग्रीन स्क्रीन नहीं थी ऐसे में टाइम ट्रेवल थियरी में यकीन करने वाले लोग कहते हैं कि यकीनन ये कोई समय यातरी था जो एक आयाम से दूसरे आयाम में जाते हुए लाइव न्यूस पर रिकॉर्ड हो गया तो दोस्तों ये थे कैमरे में रिकॉर्ड पांच रहस्य मई हाद से वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें अपने दोस्तों के साथ शेर करें और चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद